आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। यहाँ पर हमें प्रश्न में मिसेल और हाइड्रोकार्बन के बारे में हमें यहाँ पर प्रश्न में पूछा गया है, ठीक है। तो एक एक करके हम देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर मिसेल के बारे में देखते हैं कि मिसेल क्या होता है। तो अगर दोस्तों हम यहाँ पर मिसेल को देखें तो दोस्तों मैं जान, हम जानते हैं कि जब साबुन जल की सतह पर होता है तो इसका जो आणविक सिरा है वह जल के अंदर और हाइड्रोकार्बन वाला सिरा क्या होता है, जल के बाहर होता है। इसी संरचना को हम क्या कहते हैं, मिसेल की संरचना कहते हैं। तो हम यहाँ पर इसे लिख सकते हैं कि जब साबुन जल की सतह पर होता है तब इसका जो आणविक सिरा है, ठीक है, इसका आणविक सिरा क्या होता है, जल के अंदर होता है, ठीक है, आणविक सिरा जल के अंदर तथा हाइड्रोकार्बन वाला जो भाग है वो क्या होता है, जल के बाहर होता है, ठीक है, बाहर होता है। इसी संरचना को, इसी संरचना को हम क्या कहते हैं, मिसेल कहते हैं, ठीक है, मिसेल कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गई दोस्तों मिसेल के बारे में। अब हमें साथ में और क्या पूछा गया है, हाइड्रोकार्बन के बारे में प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, कि हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं। तो दोस्तों अगर हम हाइड्रोकार्बन को देखें तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि हाइड्रोजन और कार्बन से बने हुए यौगिक को हम क्या कहते हैं, हाइड्रोकार्बन कहते हैं, ठीक है। तो हम सामान्य तौर पे कह सकते हैं कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन व कार्बन से, कार्बन से मिलकर बने यौगिक को, बने यौगिक को हम हाइड्रोकार्बन कहते हैं, ठीक है, हाइड्रोकार्बन कहते हैं। उदाहरण के तौर पे कौन-कौन से हमारे हाइड्रोकार्बन के उदाहरण में आते हैं, जैसा कि हमारा आता है मीथेन, ठीक है, यहाँ पर हमारा क्या है, कार्बन है और हाइड्रोजन है, ठीक है, इन दोनों परमाणु से मिलकर बना है, तो ये हमारा मीथेन जो है ये हमारे क्या है, हाइड्रोकार्बन के उदाहरण में आता है। इसी तरह से दोस्तों हमारा सी टू एच सिक्स जो कि होता है हमारा एथेन, ये भी हमारा क्या होता है, हाइड्रोकार्बन के उदाहरण में आता है, ठीक है। यही हमें प्रश्न में पूछा गया था जो कि हमारा प्रश्न का आंसर है।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।